हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे और अपने सेमेस्टर एग्जाम के प्रिपरेशन अच्छे से कर रहे होंगे। जैसा कि मैंने इल्यूमिनेशन से रिलेटेड सारे लेक्चर कंप्लीट कर दिए थे, चाहे वो टर्म ऑफ इल्यूमिनेशन हो, लॉ ऑफ इल्यूमिनेशन हो, सोर्स ऑफ लाइट हो या basic principle of light scheme था, जिसमें कि हम जितने टाइप के लाइटिंग होते हैं, डायरेक्ट, इनडायरेक्ट, सेमी डायरेक्ट जो होते थे, जनरल लाइटिंग, फ्लूइड लाइटिंग और जो फैक्ट्री लाइटिंग थे, सारे कुल कुछ को डिस्कस कर लिए थे तीन वीडियो में। मैंने आपको बोला था कि जो चौथा वीडियो होगा उसमें Objective Question करेंगे और जो है पांचवा जो होगा उसमें हम न्यूमेरिकल देखेंगे, जो छः मार्क में पूछे जाते हैं। एक लंबा चौड़ा न्यूमेरिकल होता है जो कि आपको मैंने इंट्रोडक्शन ऑफ सिलेबस के दौरान ही बताया था, तो वो देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अभी फिलहाल ऑब्जेक्टिव कर लेते हैं क्योंकि ऑब्जेक्टिव भी मायने रखता है और चूँकि आप सिक्स सेमेस्टर में यानी कि फाइनल ईयर में है, तो आने वाले समय में आपके लिए SSC JE है, रेलवे JE है, UPPCL है, तो आपको अभी से अपनी तैयारी इस तरह से करनी है कि आप निकलते निकलते JE बन जाइएगा। इसीलिए मैं सेमेस्टर के साथ साथ भी आपको JE पे भी फोकस करना है, क्योंकि जो अंतिम लक्ष्य है, जो अंतिम मकसद है हमारा, वो JE में ही सिलेक्शन लेना है। तो उसी हिसाब से हम ये कोर्स को डिज़ाइन किए हैं। मैं कोई सेमेस्टर पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं पढ़ा रहा हूँ, मैं दोनों पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ा रहा हूँ। सेमेस्टर तो जो चीज़ लिखना है, पढ़ाना है, वो तो मैं बता ही देता हूँ, ऑब्जेक्टिव भी मैं करवा रहा हूँ ताकि आपका जो है, चूँकि UITILISATION काफ़ी वेटेज रखता है SSC JE में या RRB JE में, क्योंकि दोनों का सिलेबस सेम होता है और UPPCL में खास करके ज़्यादातर क्वेश्चन इसी से पूछे जाते हैं। तो आप पास हो होंगे और उसके बाद इसको पढ़िएगा, इससे अच्छा है कभी आप अच्छे से पढ़िएगा। जो है मैं आपको वेल डिफाइंड नोट्स भी दिया हूँ और अब क्वेश्चन भी करवाया हूँ, ठीक है। तो हंड्रेड परसेंट है कि आप इससे क्वेश्चन नहीं छूटेंगे, चाहे कोई भी JE ए के एग्जाम हो या आपके सेमेस्टर में ऑब्जेक्टिव के एग्जाम हो। तो चलिए, जो आज का हमारा टॉपिक है वो है ऑब्जेक्टिव, यानी कि आज हम देखेंगे utilization of electrical engineering engineering energy के ऑब्जेक्टिव के बारे में, जो कि हमारा टॉपिक है इल्यूमिनेशन। नेक्स्ट हम वेल्डिंग एंड हीटिंग देखेंगे, फिर एलिवेटर और ड्राइव देखेंगे, ठीक है। अभी तक मैंने आपको जितना पढ़ाया, अगर आप उस वीडियो को देखे होंगे सही मायने से, ऑनेस्टली देखे होंगे, तो अभी जितने भी ऑब्जेक्टिव होंगे, पहले तो मैं आपको प्रीवियस ईयर करवाऊंगा कि कौन से क्वेश्चन जो SSC रेलवे या फिर जो है BSPCL UPPCL में पूछे गए हैं। बाद में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि ये जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं ये कहाँ से पूछे जाते हैं। फिलहाल तो मैं अभी अभी यहीं बता देता हूँ कि जो जनरली जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो आर के राजपूत से ही पूछे जाते हैं। खासकर जो थ्योरेटिकल क्वेश्चन होते हैं वो आर के राजपूत से पूछे जाते हैं, और जो न्यूमेरिकल क्वेश्चन होते हैं वो तो या तो जे बी गुप्ता या फिर हमारा बी के मेहता से पूछे जाते हैं। तो आपको ये कैसे पता चलेगा कि यहीं से पूछे जाते हैं? तो अभी मैं देखिए, ये जो ये जो आप देख रहे हैं, ये जो पीडीएफ है, ये पीडीएफ है फिलहाल आर के राजपूत के बुक का, ठीक है। ये आर के राजपूत का है क्वेश्चन, फिलहाल ये सॉल्यूशन नहीं किया गया है, ठीक है। इसका आंसर भी लास्ट में ये दिया गया है, लास्ट में आप देख लीजिएगा। इस ये जो एज ए असाइनमेंट के तौर पर मैं आप लोगों को दे रहा हूँ, आपको बनाना है, ठीक है। इन सारे क्वेश्चनों को बनाना है, लगभग साठ से सत्तर क्वेश्चन है। अब देखिए, ये जितने भी क्वेश्चन है, ये जितने भी क्वेश्चन है, लगभग आर के राजपूत में जितने क्वेश्चन है वो किसी न किसी प्रीवियस ईयर में है, यानी कि किसी न किसी एग्जाम के प्रीवियस ईयर के तौर पे या पूछे गए हैं। अब कैसे पता चलेगा, तो सबसे पहले हम प्रीवियस ईयर ही कर लेते हैं और then अगर आप उसके बाद अगर आप आर के राजपूत के क्वेश्चन को देखिएगा तो समझ में आ जाएगा कि ये क्वेश्चन रिपीटेड है और ये एग्जाम में आए हुए हैं। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन को ज़्यादा डेप्थ में नहीं जाएंगे, और आपको न्यूमेरिकल बनाने के लिए कुछ फार्मूले जो थे, आई इक्वल टू क्या होता है, ई इक्वल टू क्या होता है, एफ इक्वल टू क्या होता है, ये सारे फार्मूलों को आपको रटना है, तभी जाके आपको न्यूमेरिकल बनेगा। तो फिलहाल ये ऑब्जेक्टिव है। नेक्स्ट वीडियो में आपको छः मार्क का जो न्यूमेरिकल क्वेश्चन पूछा जाता है उसको देखेंगे और पाँच क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे और प्रीवियस ईयर को भी सॉल्व करेंगे। चलिए तो ज़्यादा टाइम बर्बाद ना करते हुए स्टार्ट करते हैं इल्यूमिनेशन का ऑब्जेक्टिव। तो देखिए पहला क्वेश्चन है कि जो हमारा एक लैंप है जो कि लाइट इमिट करता है यूनिफॉर्मली इन ऑल डायरेक्शन, ठीक है, हैज़ ए मीन जो M S M M S C P दिया हुआ, हमारा क्या दिया हुआ है, एम एस सी पी दिया हुआ है पंद्रह वाट, और हमसे पूछा जा रहा है कि टोटल लुमिनियस फ्लक्स यानी कि जो फाई फाई निकालने वाले, कहीं कहीं फाई भी कहा जाता है और कहीं कहीं एफ भी कहा जाता है। तो आप क्या डिनोट करते हैं, आप क्या याद रखते हैं, ये इस पर आप ध्यान रखिएगा, ठीक ना। मैं तो फिलहाल फाई ही कहता हूँ फ्लक्स को, लुमिनियस फ्लक्स को, तो इसी डायरेक्शन में, ऑल डायरेक्शन में। तो यहाँ पर देखिए ऑल डायरेक्शन की बात की गई है और ये एम एस सी पी है, तो M S C P four pi होता है और एम एस सी पी जो होता है वो होता है हमारा टू पाई, क्योंकि आधा गोला ही होता है, फोर पाई होता है टू पाई। तो यानी इस तरह से अगर हम यहाँ से जो फार्मूला होता है हमारा एम एस सी पी का, एम एस सी पी का जो फार्मूला होता है वो होता है फाइव बाय क्या होता है फोर पाई, यानी कि ओमेगा। ओमेगा मतलब होता है सॉलिड एंगल। यहाँ पे सॉलिड एंगल जो होगा वो फोर पाई होगा। तो यहाँ से चूंकि हमको फ्लक्स निकालना है तो फ्लक्स निकालेगा तो M S P M S C P गुना क्या हो जाएगा, फोर पाई होगा। तो आप यहाँ देख सकते हैं एम एस सी पी, तो ये एम एस सी पी हमारा पंद्रह है और फोर पाई यहाँ फोर, और पाई का वैल्यू यहाँ थ्री पॉइंट वन फोर है। इसको कैलकुलेट कीजिएगा तो हमारा ये वैल्यू हो जाएगा, option will be B right होगा। देखिए बी एस पी सी एल में क्वेश्चन पूछा गया है और यही आपके जो है सेमेस्टर एग्जाम में भी पूछे जाते हैं। अभी कौन कौन से सेमेस्टर एग्जाम में ऑलरेडी क्वेश्चन पूछे गए हैं उसको भी मैं आपको बता देता हूँ। नेक्स्ट वन देखिए मैट्रिक यूनिट ऑफ इल्यूमिनेशन जो होता है, जो मैट्रिक यूनिट होता है इल्यूमिनेशन का वो क्या होता है, हमारा लक्स होता है, ठीक है। लक्स जो होता है इल्यूमिनेशन का यूनिट होता है, मैट्रिक यूनिट। फिर यहाँ पे बात करें ratio of horizontal distance between the lamp and the mounting height क्या कहलाता है, स्पेस एंड हाइट रेशियो कहलाता है। और इसका जो रेंज होता है वो वन से लेकर दो के बीच होता है। तो ये भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछे गए हैं, तो बड़ा तुच्चा सा क्वेश्चन कह सकते हैं जो कि आपको ऑलरेडी मैंने करवाया था। डिफिनेशन, डिफिनेशन से ही जनरली क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। नेक्स्ट वन यहाँ पे देखिए क्वेश्चन मैं थोड़ा सा कि जो ल्यूमिनस फ्लक्स है या ज्योति तीव्रता उसका इसमें किस में व्यक्त किया जाता है, तो ल्यूमेन में व्यक्त किया जाता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारा है छठे नंबर का क्वेश्चन, आप देख सकते हैं in switch start fluorescent lamp circuit what is the purpose of connecting capacitor across. तो मेनली देखिए जो कैपेसिटर अक्रॉस जो हमारा फ्लोरेसेंट ट्यूब होता है या सोडियम वेपर लैंप होता है, उस कंडीशन में जो है हम क्या बोले थे आपको कि कैपेसिटर कनेक्ट किया जाता है। कैपेसिटर इसीलिए कनेक्ट किया जाता है कि चूंकि जब हम चोक कॉइल यूज़ करते हैं, चोक कॉइल चूंकि इंडक्टर होता है वो क्या करता है, हमारा पावर फैक्टर को लैग कर देता है। पावर फैक्टर लैग होने के कारण क्या होता है कि हमारा जो इफिशियंसी होगा वो लो हो जाएगा। इस वजह से हम क्या करते हैं, कैपेसिटर यूज़ करते हैं पावर फैक्टर को इम्प्रूव करने के लिए। तो जनरली जो कैपेसिटर यूज़ किया जाता है वो पावर फैक्टर को इम्प्रूव करने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मरकरी वेपर लैंप क्या होता है, कि ये कैसा कलर देता है, तो गाइस ये कलर देता है ग्रीनिश ब्लू लाइट। ये आपके सेमेस्टर एग्जाम में भी ऑलरेडी क्वेश्चन पूछे गए हैं दो हज़ार उन्नीस में, ठीक है। आप चेक कर लीजिएगा ये मरकरी वेपर लैंप किस टाइप का लाइट देता है, तो ग्रीनेस ब्लू लाइट देता है, ये ध्यान रखिएगा। कौन से, जैसे सोडियम वेपर क्या लाइट देता है, ये सब भी याद रखिएगा, आपके सेमेस्टर एग्जाम में पूछे जाते हैं। बाकी जे ई जे ई के एग्जाम में तो पूछे ही जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो function of capacitor connected across the fluorescent tube, मैंने अभी आपको बताया कि ये क्या किया जाता है, पावर फैक्टर को इंप्रूव करने के लिए यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे का principle used in street light. Street light मतलब जो चौक चौराहा पे लाइट होता है उसमें कौन सा प्रिंसिपल यूज किया जाता है, तो वहाँ पे रेगुलर रिफ्लेक्शन और डिफ्यूज रिफ्लेक्शन दोनों होता है, ठीक है। रेगुलर रिफ्लेक्शन हो भी होता है और डिफ्यूज रिफ्लेक्शन, इन चारों दिशा में हमारा लाइट फैलता है तो वो भी होता है। तो यानी कि यहाँ पे क्या हो जाएगा, डिफ्यूज एंड रेगुलर रिफ्लेक्शन, जिसको हम स्पेरिकुलर रिफ्लेक्शन या मिरर रिफ्लेक्शन भी कहते हैं, ये भी मैंने आपको ऑलरेडी बताया। अभी तक आपने वीडियो नहीं देखा तो तीनों वीडियो जाके पहले देखिए, तब ये सारे क्वेश्चन आपसे बनेंगे। नेक्स्ट जो है टॉपिक, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सोलह नंबर का which type of starter mainly used in fluorescent tube. तो मेनली जो है ग्लो टाइप स्टार्टर यूज किया जाता है, इस टाइप से मैंने आपको बताया था ये जो है ग्लो टाइप स्टार्टर है, ठीक है। इसको बोलते हैं हम बायोमेटेलिक स्ट्रिप, इसको बोलते हैं हम बायोमेटेलिक स्ट्रिप, और इसके अंदर जो है गैस भरा रहता है, इनर्ट गैस भरा रहता है जनरली, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन में हमारा कि जो इल्यूमिनेशन लेवल होता है किसी भी हाउस का, जो जनरल अभी जैसे मेरा घर है, ठीक है, इसमें जो इल्यूमिनेशन का क्या रेंज होना चाहिए, तो लगभग ये कितनी होनी चाहिए, सौ से एक सौ चालीस लुमेन पर मीटर स्क्वायर। ये पीडीएफ आपको मिल जाएगा, आप क्वेश्चन को प्रैक्टिस कर लीजिएगा। यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आप देख लीजिएगा, high pressure mercury discharge lamp जो है कहाँ पे यूज़ नहीं किया जाता, ड्राइंग रूम में नहीं यूज़ किया जाता है, ठीक है, क्योंकि इसका जो इल्यूमिनेशन होता है काफ़ी हाई होता है। ज़्यादा हाई इल्यूमिनेशन की वजह से क्या होगा कि इसका यूज़ जनरली हम लोग ड्राइंग रूम में नहीं करेंगे, क्योंकि वहाँ पर जो है शेडो या ग्लेयर बन सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which of the following lamp give nearly monochromatic light. तो मोनोक्रोमेटिक लाइट जो देता है वो मोनो मतलब होता है एक, एक ही टाइप का जो लाइट जनरली देता है वो होता है सोडियम वेपर लैंप। नेक्स्ट है पावर फैक्टर किसमें हाईएस्ट होता है, तो पावर फैक्टर हमारा जीएलएस लैंप, जिसको हम इनकंडेंसेंट लैंप या फिर फिलामेंट लैंप कहते हैं, वो जो दस रुपये वाला रेड वाला बल्ब होता था उसका जो यूनिटी पावर फैक्टर होता है, ठीक है, हाईएस्ट पावर फैक्टर होता है। बाकी सब लैंप का क्या होता है कि यहाँ पे पावर फैक्टर लो होता है। तो सिर्फ इन इन सभी सारे बल्बों में से जो है इनकंडेंसेंट लैंप या फिर जो जीएलएस लैंप बोलते हैं, जीएलएस का जीएलएस लैंप का सिंपल सा मतलब है जनरल लाइटिंग सिस्टम, तो इसका इस चीज़ को सिंपल बल्ब कहते हैं या रेड बल्ब कहते हैं या फिर जो इनकंडेंसेंट बल्ब कहते हैं। तो इसका जो है यूनिटी पावर फैक्टर होता है, यानी कि सबसे हाईएस्ट होता है। नेक्स्ट वन है, नेक्स्ट वन की बात करें तो to prevent excessive brightness which type of lighting scheme is use किए, मतलब कि जो एक्सेसिव ब्राइटनेस है, ग्लेयर होगा, चकाचौंध होगा, उसको कम करने के लिए किस टाइप की लाइटिंग स्कीम को जनरली यूज करेंगे, तो इनडायरेक्ट लाइटिंग। इनडायरेक्ट लाइटिंग में क्या होता है कि हम पहले क्या करते हैं, पूरे लाइट को सीलिंग पे डालते हैं, सीलिंग पे डालने के बाद वो क्या होता है, डिफ्यूज़ होकर हमारे घरों में पहुँचता है, जिससे क्या होगा ग्लेयर और चकाचौंध कम होता है। ऑलरेडी मैंने लेक्चर में बताया था, आई होप आप जानते होंगे, तो ज़्यादा जानकारी के लिए आप पिछले लेक्चर को रिफर कर लीजिए। नेक्स्ट है कि function of inert gas in filament lamp. तो फिलामेंट लैंप में मैंने आपको बताया था कि जो इनर्ट गैस का कम, ये सारे मेरे नोट्स के लाइन बाय लाइन पॉइंटेड है, आप जाके देख लीजिएगा, ठीक है। तो जो इनर्ट गैस भरा जाता है मेनली फिलामेंट में जो होता है बल्ब के अंदर, तो उसका मेनली काम होता है कि जो इवापोरेशन हो रहा है उस इफेक्ट को क्या करना, मिनिमाइज़ करना, या जो टेम्परेचर लो हो रहा है उसको मिनिमाइज़ करना।
नेक्स्ट वन है कि हमारा गैस जनरली यूज किया जाता है जो फिलामेंट में, वो क्या होता है, नाइट्रोजन होता है या फिर देखिए जो नी जो हमारा फिलामेंट के तौर पे जो बल्ब होता है, इनकंडेसेंट बल्ब होता है, उसके अंदर जो गैस यूज किया जाता है जनरली वो इनर्ट गैस होता है। और अब इनर्ट गैस है तो इसमें कुछ भी हो सकता है, नाइट्रोजन हो सकता है, आर्गन हो सकता है, हीलियम हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो फिलहाल यहाँ पे देखिए नाइट्रोजन ही ऑप्शन बेटर रिफर होता है, जनरली नाइट्रोजन और आर्गन का ही यूज़ हम लोग करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो हमारा कि the output the output of tungsten filament lamp depend upon the temperature of filament, ठीक है। टेम्परेचर ऑफ फिलामेंट पे डिपेंड करता है कि हमारा आउटपुट कितना आ रहा है, ठीक है। जितना ज़्यादा टेम्परेचर होगा उतने ही ज़्यादा लाइट इंटेंसिटी, लाइट या इल्यूमिनेशन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो एलईडी है, एलईडी का जनरल लाइफ एक्सपेक्टेशन यानी कि लाइफ स्पैन वो कितने दिनों तक चलता है, कितने घंटे तक चलता है, तो यह चलता है पचास पाँच हज़ार घंटा तक, ठीक है। क्या होता है, सॉरी पचास हज़ार घंटा तक ये चलता है, मतलब काफ़ी लंबा इसका लाइफ स्पैन है। नेक्स्ट वन है कि लुमिनस फ्लक्स का यूनिट क्या है, तो लुमिनस फ्लक्स का यूनिट लुमेन होता है। और जो जीरो वाट का बल्ब होता है वो जनरली कितने पावर को कंज्यूम करता है, तो वो जनरली हमारा पाँच से सात वाट को कंज्यूम करता है। देखिए जीरो जीरो वाट बल्ब का ये मतलब नहीं है कि वो जीरो पावर को कंज्यूम करता है। जीरो वाट बल्ब का मतलब है कि और बल्ब के मुकाबले जो अदर जो बल्ब है, ठीक ना, और बल्ब के मुकाबले यानी कि जो अदर बल्ब है वो ज़्यादा पावर लेता है, लेकिन उसके मुकाबले ये काफ़ी कम पावर लेता है। कम पावर को ही यहाँ पे जीरो कहा गया, लेकिन जीरो का मतलब ये नहीं कि ये पावर जीरो लेता है, ठीक है। पावर तो जीरो लेने का मतलब है कि वोल्टेज और करंट दोनों जीरो है, ठीक है, जब तो बल्ब ऑपरेट ही नहीं होगा। तो जीरो वाट का मतलब ये नहीं है कि वो जीरो पावर का बल्ब है या उसमें जीरो करंट या जीरो वोल्टेज है। जीरो वाट का मतलब होता है कि अदर बल्ब के मुकाबले उसका जो वाटेज है, यानी कि जो वाटेज है वो कम है, यानी कि पाँच से छः सात, पाँच से सात वाट इसका पावर होता है जीरो वाट का। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है कि which of the following type of lamp gives more illumination from low wattage, यानी कि लो वाटेज पे सबसे ज़्यादा जो इल्यूमिनेशन देता है वो कौन होता है, एलईडी होता है, ठीक है। और उसके बाद हमारा सीएफएल होता है। तो फिलहाल एलईडी अभी चल रहा है कम ही वेटेज में, यानी कि कम बिजली कंज्यूम करके ज़्यादा इल्यूमिनेशन देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लाइट वेव जो ट्रेवल करता है वो उसका वेलोसिटी क्या होता है, तो तीन गुना दस पावर आठ मीटर पर सेकंड होता है। चूँकि ये सेंटीमीटर में तो ये दो पावर और बढ़ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हमारा light is produce in electric discharge lamp, तो जनरली किसके वजह से होता है, तो जो आयन आयन होता है, जो हमारा गैस होता है वो आयनाइजेशन हो जाता है, तो वहाँ पे गैसीय डिस्चार्ज टेक प्लेस होता है। ये जनरली इस फिनोमेना का यूज़ किया जाता है high pressure mercury vapour lamp में या सोडियम वेपर लैंप में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो ल्यूमिनियस ल्यूमेंस का ल्यूमेंस ल्यूमिनेंस या फिर जो ब्राइटनेस होता है उसका यूनिट जो होता है कैंडेला मीटर पर स्क्वायर। तो जो ब्राइटनेस होता है वो होता है आई बाई ए, यानी कि आई का होता है कैंडेला, आई ए का होता है जो कि एरिया है मीटर स्क्वायर हो जाएगा, तो इसका यूनिट हो जाएगा कैंडेला पर मीटर स्क्वायर। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि जो है पावर फैक्टर आपको निकालना है, ठीक है, फ्लोरोसेंट लैंप का। इसमें जो है वोल्टेज दिया गया है, करंट दिया गया है और यहाँ पे पावर दिया गया है। तो ये तो फार्मूला होता है, ये फिलहाल तो फार्मूला आपका, ये तो खैर फिलहाल नेटवर्क थ्योरी का क्वेश्चन आ गया बेसिक इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग का, तो आप सिंपली यहाँ से निकाल सकते हैं कि P equal to V by I cos phi होता है। यहाँ से कोस फाई क्या हो जाएगा, पी बाई वी आई जाएगा, पी यहाँ पे दिया हुआ है, बी भी दिया हुआ, आई दिया हुआ है, कैलकुलेट कीजिएगा तो फाइनली आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट मैंने लुमिनियस इफिशियंसी जो होता है फ्लोरोसेंट ट्यूब का वो जनरली कितना होता है, तो वो जनरली साठ से पैंसठ होता है। इस बात का ध्यान रखिएगा, बार बार एग्जाम में क्वेश्चन ये पूछे जाते हैं।
नेक्स्ट है कि जो फ्लोरेसेंट ट्यूब होता है वो ऑपरेट होता है एसी और डीसी दोनों में, लेकिन एसी पे थोड़ा सा अगर एसी को देखिए जो फ्लोरेसेंट ट्यूब होता है वो एसी और डीसी दोनों पे ऑपरेट होता है, लेकिन जो हमारा एसी है उस पर अगर हम ऑपरेट करेंगे तो उसका लाइफ स्पेन ज़्यादा होगा, वो लंबे समय तक टिकेगा, लेकिन डीसी पे ऑपरेट करने से वो कम समय में ही ख़राब हो जाएगा। क्यों होता है इसका भी रीज़न मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया था। अब यहाँ पे एक न्यूमेरिकल है, न्यूमेरिकल है कि जो लैंप है वो 50 वाट का लैंप है, इसका एमएसपी भी दिया है हज़ार, और इसका ये जो सस्पेंडेड है मतलब लटका हुआ है 2.7 मीटर हाइट के वर्किंग प्लेन पे से ऊपर में, इसका आपको है इल्यूमिनेशन निकालना है, ठीक है, वर्किंग प्लेन पे कितना इल्यूमिनेशन हो रहा है वो आपको निकालना है। तो ये जो फार्मूला होता है, ये फार्मूला होता है E equal to I by H square. इस फार्मूला को बस रट लीजिएगा और यहाँ से क्वेश्चन ये बन जाएगा। यहाँ पे चूंकि इल्यूमिनेशन निकालना है तो ई इक्वल टू क्या हो जाएगा, आई बाय क्या हो जाएगा, एच स्क्वायर हो जाएगा। यहाँ पे आई मतलब यहाँ पे कैंडल पावर है, इल्यूमिनियस इंटेंसिटी यानी कि कैंडल पावर है, कैंडल पावर हज़ार है और हमारा जो हाइट है वो 2.7 है, तो 2.7 का स्क्वायर हो जाएगा। फिलहाल हमारा आंसर आ जाएगा एक सौ सैंतीस दशमलव सत्रह लक्स, चूँकि इल्यूमिनेशन का यूनिट लक्स होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि जो मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्टर है रिस्पेक्टेड टू लाइट क्वालिटी वो होता है हमारा ग्लेयर, ठीक है ना। ग्लेयर से ही हम जनरली डिफाइन करते हैं कि लाइटिंग क्वालिटी क्या है। ज़्यादा ग्लेयर बन रहा है तो हम कहेंगे कि जो लाइटिंग क्वालिटी घटिया है, कम ग्लेयर बन रहा है तो लाइटिंग क्वालिटी क्या है, बढ़िया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि what is the function of choke in fluorescent lamp. तो जो चौक होता है उसका जनरली काम होता है हाई वोल्टेज प्रोड्यूस करना स्टार्टिंग टाइम में, यानी कि जो चौक कॉइल होता है वो क्या होता है, हाई वोल्टेज प्रोड्यूस करता है, जिस वजह से क्या होता है कि हमारा गैसीय डिस्चार्ज टेक प्लेस होता है ट्यूब में। नेक्स्ट है कि जो कार्बन आर्क लैंप होता है, ये क्वेश्चन बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं, इस बात का ध्यान रखिएगा। जो कार्बन आर्क लैंप होता है, मैंने पिछले वीडियो में भी बार बार बताया था कि जो कार्बन आर्क लैंप होता है उसको हम लोग सिनेमा प्रोजेक्टर में यूज़ करते हैं। तो देखिए ऑप्शन भी वही होगा। तो जनरली जो कार्बन आर्क लैंप यूज़ किया जाता है वो जनरली यूज़ किया जाता है सिनेमा प्रोजेक्टर में। आपने देखा होगा जो फिल्म चलता होगा वहाँ सिनेमा प्रोजेक्टर में इसका यूज़ किया जाएगा। ये क्वेश्चन बार बार JE सेमेस्टर में पूछे गए हैं, तो इस बात का ध्यान रखिएगा। बार बार मैं बोल रहा हूँ कि कार्बन आर्क लैंप का यूज हम लोग सिनेमा प्रोजेक्टर में करते हैं। ल्यूमेन पर वाट जो होता है ये यूनिट होता है किसका, ल्यूमिनस एफिशिएंसी का। जो ल्यूमिनस एफिशिएंसी होता है ये क्या होता है, ल्यूमेन पर वाट होता है। पिछले लेक्चर में यानी कि फर्स्ट लेक्चर में मैंने आपको बताया था। और जो आर्क प्रोड्यूस होता है वो एसी से भी हो सकता है और डीसी से भी हो सकता है। नेक्स्ट हमारा है कि जो इलेक्ट्रिक बल्ब है उसको किसने डिस्कवर किया था, तो एडिसन साहब ने किया था। और इनकंडेंसेंट बल्ब किससे भरा हुआ रहता है, आर्गन गैस से भरा हुआ रहता है। और नाइट्रोजन गैस भी रहेगा ऑप्शन में, तो उसमें भी टिक करना है या फिर बोथ को टिक करना है। और अगर बात करें सॉलिड एंगल का जो यूनिट होता है वो स्टेरेडियन होता है और प्लेन एंगल का रेडियन होता है। और यहाँ पे G L S F lamp है, G L S F lamp का सिंपल सा मतलब होता है रेड वाला बल्ब या फिर इनकंडेंसेंट लैंप या फिर फिलामेंट लैंप। इसमें जो होगा, जो इसमें जो होगा फ्रस्टिंग ऑफ जो सेल किया जाएगा वो अमोनिया के थ्रू किया जाएगा, ठीक है।
नेक्स्ट हम हमारे बात करेंगे कि जो लैंप होगा उस किसका हाईएस्ट इफिशियंसी होगा, किस लैंप का इफिशियंसी हाईएस्ट होता है, तो वो आप बता सकते हैं यहाँ पे फ्लोरोसेंट लैंप का हाईएस्ट इफिशियंसी होता है। यहाँ पे क्या होता है कि फ्लोरोसेंट लैंप का हायर इफिशियंसी होता है, इसका साठ से पैंसठ होता है, बाकी का चालीस से पचास या दस से बीस होता है। अब यहाँ पे प्लेन एंगल का यूनिट की बात करें तो ये रेडियन होता है, और यहाँ पे बात करें तो सबसे हाईएस्ट इल्यूमिनेशन लेवल किसका होगा, तो यहाँ पे प्रूफ ऑफ रीडिंग होगा। कहने का मतलब है कि कहाँ पे ज़्यादा इल्यूमिनेशन इल्यूमिनेशन की ज़रूरत पड़ेगी तो वो होगा प्रूफ रीडिंग में। प्रूफ रीडिंग का क्या मतलब है? प्रूफ रीडिंग का मतलब होता है कि जैसे मान लीजिए हमने एक बुक लिखा, अब बुक को पब्लिश करने से पहले हम क्या करेंगे, बारीकी से देखते हैं कि कहीं एरर तो नहीं है, कोई गलती तो नहीं लिखा हुआ, तो उसको बोलते हैं प्रूफ रीडिंग। प्रूफ रीडिंग का मतलब होता है कि checking error before publishing book, ठीक है। तो इसमें जनरली आपको ध्यान से देखना पड़ता है, इसीलिए लाइट वहाँ पे क्या होना चाहिए, ज़्यादा होना चाहिए, नहीं इल्यूमिनेशन ज़्यादा होना चाहिए, ताकि छोटे छोटे अक्षर भी बारीकी से दिख पाए कि कहीं गलती वलती तो नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि source of illumination for cinema projector, जो सोर्स ऑफ इल्यूमिनेशन होगा सिनेमा प्रोजेक्टर के लिए तो वो मेनली क्या होता है, sodium sorry carbon arc lamp. Next question है, अब बाकी यहाँ पे हिंदी में डिटेल में दिखा गया है, आप यहाँ देख लीजिएगा। यहाँ पे है कि to save wastage which lamp is cheapest. अगर आपको वेस्टेज को बचाना है, फालतू के जो पावर होते हैं उन कंज्यूम उनको बचाना है, तो आपको मेनली जो है जी एल एस एस लैम्प का यूज करना पड़ेगा। जी एल एस यानी कि जनरल लाइटिंग सिस्टम, यानी कि जो इनकंडेसेंट लैंप है उसी को बोलते हैं। सिंपल बल्ब जो होता है दस वाला उसी को बोलते हैं जी एल एस लैम्प, ठीक है। नेक्स्ट है जो रेडिएटेड इफिशियंसी होता है, जो रेडिएंट इफिशियंसी होता है, मैंने पहले ही वीडियो में आपको बताया था कि जो रेडिएंट इफिशियंसी होता है वो जनरली बॉडी के टेम्परेचर पे यानी कि सोर्स के टेम्परेचर पे डिपेंड करता है। वही चीज़ें यहाँ पे देख सकते हैं। नेक्स्ट वन है कि disadvantage of fluorescent lamp as compare to G L S, यानी कि जो दस वाला जो रेड बल्ब है उसके मुकाबले जो फ्लोरोसेंट ट्यूब होता है उसका क्या डिसएडवांटेज है, तो उसका डिसएडवांटेज मेनली जो है वो है नॉइज इन चोक, चूँकि उसमें चोक यूज किया जाता है इसलिए भनभनाहट की आवाज़ होगी। दूसरा एस्ट्रोकोबो, दूसरा जो है स्ट्रोबोस्कोपिक इफेक्ट, ये क्या होता है अभी मैं आपको बता दूंगा। स्ट्रोबोस्कोपिक इफेक्ट का मतलब होता है जो मरकरी जब हम घर में यूज़ करते हैं, जैसे देखिए अभी आप हाथ ऐसे करें तो ज़्यादा नहीं पता चल रहा है, जब लेकिन घर में अगर मरकरी यूज़ करेंगे तो क्या होगा, जब हम लोग ऐसे हाथ करते हैं तो क्या देखिए हाथ ये क्या है झिल झिलमिला आ रहा है, तो इसी को बोलते हैं हम एस्ट्रो स्ट्रोबोस्कोपिक इफेक्ट। स्ट्रोबोस्कोपिक इफेक्ट का मतलब होता है कि ये जो झिलमिला जैसे पंखा चलता है तो पंखा तो घूम रहा है क्लॉकवाइज, लेकिन आपको फील होगा कि वो क्या हो रहा है, एंटी क्लॉकवाइज घूम रहा है। आप प्रैक्टिकल करके देख सकते हैं, आप देखिएगा, नोटिस कीजिएगा, जो पंखा घूम रहा है वो तो शुरुआती दौर में आप देखिएगा क्लॉकवाइज घूम रहा है, लेकिन जब वो घूमने लगेगा ना तो आपको लगेगा पंखा एंटी क्लॉकवाइज घूम रहा है। तो इसी इफेक्ट को बोलते हैं स्ट्रो स्ट्रोबोस्कोपिक इफेक्ट। ये रेडियो वेव की वजह से होता है, जो जनरली हाँ जो मरकरी वेपर लैंप होते हैं उन्हीं में या फ्लोरोसेंट लैंप से ही निकलते हैं मेनली। तो ये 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 वाला जो इफेक्ट अभी हाथ जैसा दिख रहा है तो इसी इफेक्ट को हम बोलते हैं स्ट्रोबोस्कोप। तो ये होता है, पहला नॉइज इन चौक हो जाता है, स्ट्रोबो इफेक्ट हो जाता है और हाई कॉस्ट हो जाता है, इस वजह से ये उसके डिसएडवांटेज। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो लाइटिंग स्टेडियम में जो लाइटिंग जो स्कीम यूज किया जाएगा वो जनरली फ्लूइड लाइटिंग होता है। मैंने कल ही के ही वीडियो में यानी तीसरे वीडियो में मैंने आपको बताया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो इल्यूमिनेशन रिक्वायर होगा प्रिसीजन वर्क के लिए, ठीक ना, शुद्धता जो जिस काम में मतलब काफ़ी बारीकी से करना होता है उस काम के लिए जो इल्यूमिनेशन रिक्वायर होगा वो पाँच सौ ल्यूमेन पर मीटर स्क्वायर होगा, हाई हाई इल्यूमिनेशन की जरूरत होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो हमारा कैंडल पावर वो पैंतालीस के कैंडल पावर है, तो इसमें पूछा जा रहा है कि जो फ्लक्स कितना इमिट होगा सोर्स से। तो आप देखिए बाय डिफ़ॉल्ट एक बात बता देते हैं कि अगर आपको कोई भी सॉलिड एंगल या फिर ना दिया जाए तो आप ये समझ के चलिए कि एम एस सी पी दिया है, तो एम एस सी पी का मतलब होता है ऑल डायरेक्शन में लाइट जा रही है। तो यहाँ पे आप देखिएगा कि हमारा कैंडल पावर दिया है और हमारा निकालना है फाई निकालना है, तो फाई बराबर होता है सी पी गुना ओमेगा, ओमेगा यहाँ पे हो जाएगा फोर पाई और सी पी है पैंतालीस, तो पैंतालीस गुना हो जाएगा फोर पाई फोर गुना पाई का वैल्यू थ्री पॉइंट वन फोर, इसको जब आप कैलकुलेट कीजिएगा तो वैल्यू आपका निकल जाएगा पाँच सौ बासठ दशमलव दो। फिर कैंडेला जो है यूनिट किसका है, तो कैंडेला यूनिट जो है वो है हमारा क्या है, ल्यूमिनस इंटेंसिटी का। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है ये सब बेसिक क्वेश्चन है जो आपको मालूम ही होनी चाहिए। नेक्स्ट है कि which of the following not responsible for low power factor, तो लो पावर फैक्टर के लिए इनकैंडेसेंट लैंप जो होता है वो जिम्मेदार नहीं होता क्योंकि उसका यूनिटी पावर फैक्टर होता है उसका सबसे ज़्यादा होता है। नेक्स्ट है कि which of the following luminaires has has highest colour rendering index value. देखिए ये जो सी आर आई है जिसको हम बोलते हैं कलर रेंडरिंग इंडेक्स, तो जिस भी लाइट का कलर रेंडरिंग इंडेक्स यानी कि सी आर आई ज़्यादा होता है तो वो जो पिक्चर होता है, वो जो लाइट होता है पूरी तरीके से दिखता है, अच्छे से दिखता है, हर सारी चीज़ें बारीकी से दिखता है। और जिसका सी आर ए कम होता है तो वो लाइट क्या होता है, पूरी तरीके से नहीं दिखता है, तब वो ऑब्जेक्ट सही से दिखता नहीं है। तो सी आर ए जब कैमरा का अगर कम होता है मान लीजिए, तो जो हम फोटो खींचते हैं तो उसमें सही से कलरिंग नहीं किया जाता है किसी भी ऑब्जेक्ट में, ब्लैक एंड वाइट लगता है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे मेनली वो उतना नहीं जाना है कि यहाँ पे क्या है कि किस ल्यूमिनरीज का जो है हाईएस्ट सी आर ए है, तो वो होता है इनकंडेंसेंट लैम्प का। इनकंडेंसेंट लैम्प का सी आर ए ज़्यादा होता है इसलिए उसमें इल्यूमिनेशन क्या होता है, ज़्यादा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो इल्यूमिनेशन होगा उसको मेजर किया जाएगा किसी इंस्ट्रूमेंट के थ्रू, तो वो होता है हमारा लक्स मीटर। कल हम बताए थे फोटोमीटर के बारे में, ये लक्स मीटर के बारे में। यहाँ पे देखिए एक न्यूमेरिकल है, यहाँ पे आपको UITILISATION फैक्टर पूछा जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो मैक्सिमम वर्किंग टेम्परेचर होता है हमारा टंगस्टन फिलामेंट का वो होता है तीन हज़ार तीन हज़ार डिग्री सेल्सियस। अब यहाँ से एक न्यूमेरिकल फिर से है कि ल्यूमिनेशन एट पॉइंट फाइव मीटर, यानी कि हाइट दिया हुआ है आपका पाँच मीटर और जो लक्स दिया है यानी कि जो फाइव दे दिया है, ठीक है, फाइव जो दे दिया है हमारा वो सिक्स लक्स दे दिया है। तो आपसे पूछा जा रहा है कि कैंडल पावर निकाले, तो जो आई बराबर होता है वो C P by H square होता है, जैसे मैंने आपको पहले भी बताया था। यहाँ पे सी पी निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, आई इंटू एच स्क्वायर हो जाएगा, फाइनली आंसर आ जाएगा हमारा डेढ़ सौ। Which of the following has the largest wavelength, किसके पास लार्जेस्ट वेवलेंथ होता है, रेड कलर का वेवलेंथ क्या होता है ज़्यादा होता है और ब्लू का क्या होता है कम होता है। नेक्स्ट ये जो न्यूमेरिकल है आप देख सकते हैं, ठीक है, इस न्यूमेरिकल को आप असाइनमेंट के तौर पर बनाइएगा, बाकी दिक्कत हो तो आप व्हाट्सएप कर लीजिएगा। नेक्स्ट है हमारा फ्लोरोसेंट ट्यूब जो है, अगर वो हमारा 20 वाट का है तो आपको ल्यूमिनस फ्लक्स निकालना है। तो देखिए फ्लोरोसेंट ट्यूब यानी कि वाटेज जो है 20 वाट का है, आपको ल्यूमिनस फ्लक्स निकालना है। तो देखिए जो फ्लोरोसेंट ट्यूब का जो जनरली इफिशियंसी होता है वो आपको याद रखना होता है, जो कि होता है 50 से 60। तो यहाँ पे मेंशन किया गया है 50, तो इफिशियंसी अपन का दिया है। तो जो जो हमारा इफिशियंसी होता है, जो हमारा इफिशियंसी होता है, सिंपली एन से दिखाएंगे, जो इफिशियंसी होता है वो क्या होता है, lumen per watt, lumen per watt, lumen per watt. तो लूमेन पर वाट यानी कि जो फ्लक्स है यानी फाइव बाय पर वाट हो जाएगा। तो अगर यहाँ से फाइव निकालेंगे तो ये क्या हो जाएगा, इफिशियंसी मल्टीप्लाई वाट हो जाएगा। इफिशियंसी मल्टीप्लाई वाट, इफिशियंसी कितना होता है 50 और वाट कितना है 20, मल्टीप्लाई कीजिएगा तो कितना हो जाएगा यहाँ पे लगभग 1000 लूमेन, जो कि लगभग यहाँ पे 950 के आसपास होगा। ऑप्शन सी राइट होगा। नेक्स्ट होगा हमारा कि जो ल्यूमिनस इंटेंसिटी होगा उसको एक्सप्रेस किया जाएगा कैंडला में, और यूनिट ऑफ ल्यूमिनस इंटेंसिटी क्या होता है, कैंडला होता है। फिर यहाँ पे बात करेंगे जो हमारा इनकैंडेसेंट लैंप होता है उसमें इनर्ट गैस होता है, तो उसका क्या काम होता है, तो उसका काम होता है, मैंने आपको पहले भी बताया था, उसका काम होता है जो फिलामेंट इवेपोरेट हो रहा है उसके रेट को कम करना, क्योंकि अगर इवेपोरेट होगा तो फिलामेंट हमारा टूट जाएगा। उसी टूटने से बचाने के लिए उसमें आर्गन गैस या फिर नाइट्रोजन गैस या इनर्ट गैस भर दिया जाता है। अब यहाँ पे बात करेंगे जो हमारा शॉपिंग सेंटर होता है या रोड इंजेक्शन होता है, वहाँ पे जो रिक्वायरमेंट इल्यूमिनेशन का होता है वो सिर्फ 30 लूमेन पर वाट मीटर स्क्वायर होता है, कम की ज़रूरत होती है। बाकी यहाँ और भी चीज़ें मेंशन की गई कि वर्कशॉप के लिए इतना है, ड्राइंग हॉल के लिए इतना है, सामान जनरल के लिए इतना है, हमारा जो प्रदर्शनी कक्ष है, रिप्रेजेंटेशन रूम, मीटिंग हॉल और किचन में कितना ज़रूरत है, सारी चीज़ों को याद रखिएगा। ये JE exam point of view के लिए इंपॉर्टेंट है। और इल्यूमिनेशन का जो यूनिट होता है वो लक्स होता है। यहाँ पे बात करें तो जो colour light emitted by the sodium vapour lamp वो क्या होगा, येलो होगा। ये क्वेश्चन आपके सेमेस्टर एग्जाम में पूछे जाते हैं कि जो सोडियम वेपर लैंप होता है उसका कलर, वो कैसा कलर प्रोड्यूस करता है, तो वो येलो कलर प्रोड्यूस करता है। इसका जो यूनिट एफिशिएंसी होता है वो 50 ल्यूमेन पर वाट होता है। जो हमारा ब्लास्ट सर्किट होता है, जो हमारा ब्लास्ट रेजिस्टेंस होता है वो कैसे कनेक्टेड रहता है, तो वो डायरेक्टली कनेक्टेड नहीं होता है, जबकि इनडायरेक्टली कनेक्टेड होता है, ठीक है, ब्लास्ट सर्किट से। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो गुड लाइट डे लाइट होता है उसका जो इल्यूमिनेशन होता है वो कितना होता है, 400 लक्स के आसपास होता है। बाकी और भी ये चीज़ें यहाँ पे दी गई, आप इस चार्ट को देख के याद रख लीजिएगा कि होटल का कितना होता है, क्या होता नहीं होता। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सम टाइम जो व्हील होता है रोटेटिंग मशीन का, वो इन्फ्लुएंस में फ्लोरोसेंट लैंप के इन्फ्लुएंस में आपको स्टेशनरी मालूम होता है, तो इस इफेक्ट को क्या बोलते हैं, स्ट्रोकोपो स्कोप बोलते हैं। यानी कि जब हमारा जैसे पंखा वगैरह घूमता है तो ऐसा लगता है कि वो स्थिर है, या फिर क्लॉकवाइज अगर घूम रहा है तो एंटी क्लॉकवाइज फील होगा, तो उसको बोलते हैं स्क्रबो स्ट्रोबोस्कोपिक इफेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनरली ये मरकरी वेपर लैंप में ही होता है। नेक्स्ट वन है कि जो इल्यूमिनेशन होगा इफिशियंसी रिप्रेजेंटेड बाय, तो फार्मूला जो होता है वो क्या होता है, यहाँ पे ल्यूमेन पर वाट इसका यूनिट हो जाएगा। नेक्स्ट होगा inverse square law, inverse square law और लैम्बर्ट कोसाइन लॉ जनरली किससे रिलेटेड है, तो जनरली हमारा इल्यूमिनेशन से रिलेटेड है, क्योंकि ये इल्यूमिनेशन के लॉ होते हैं।
अब यहाँ पे क्वेश्चन है कि जो फ्लिकर इफेक्ट है, फ्लिकर का मतलब होता है झिलमिलाहट। बल्ब जब भुक भुक करता है तो उस कंडीशन में जो फ्लोरोसेंट लैंप है वो किस में होता है, तो ये किसकी वजह से होता है, तो लोअर फ्रिक्वेंसी की वजह से। जब फ्रिक्वेंसी कम होता है, जब हमारा फिफ्टी हर्ट्ज से कम फ्रिक्वेंसी होगा तो बल्ब हमारा भुक भुक करने लगेगा, जिसको हम बोलते हैं फ्लिकर इफेक्ट। यहाँ पे कोई नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो लाइटिंग स्कीम हम जो इंस्टॉलेशन यूज़ करते हैं और उसमें हम फिलामेंट बल्ब का यूज़ करते हैं और उसमें वोल्टेज ड्रॉप एक परसेंट होता है तो, तो वो आप मान के चलिए कि उसमें तीन दशमलव पाँच परसेंट लॉस हो जाएगा आउटपुट में। अगर वोल्टेज ड्रॉप एक परसेंट होता है तो जो आउटपुट में जो फ्लक्स निकलेगा वो तीन दशमलव पाँच परसेंट क्या हो जाएगा, घट जाएगा। यहाँ पे बात करेंगे which gas can be filled in G L S lamp, तो वो कौन सा गैस होगा, तो जनरली जो गैस होगा वो यानी कोई भी इनर्ट गैस को बढ़ा दिया जाता है, जनरली नाइट्रोजन और आर्गन रहता है या फिर दोनों हो सकता है। नेक्स्ट है कि हमारा primary function of capacitor across the supply fluorescent, तो कैपेसिटर का जनरली जो काम होता है वो क्या होता है, पावर फैक्टर को इम्प्रूव करना। नेक्स्ट हमारा है, नेक्स्ट हमारा कि जो स्टैंडर्ड डिफाइन किया जाता है, स्टैंडर्ड मीटर डिफाइन किया जाता है, वो किसके वेवलेंथ को लेकर किया जाता है, तो जनरली क्रिप्टॉन के वेवलेंथ को लेकर किया जाता है। अब नेक्स्ट वन है कि जो माइनेचर लैंप यूज किया जाता है ऑटोमोबाइल में, उसका क्या, वो कहाँ कहाँ लगाया जाता है, तो वो टेल वाले पार्ट में पीछे में भी लगा रहता है, साइड में भी लगा रहता है और डैशबोर्ड में भी लगा रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो लीस्ट पावर कंजप्शन कौन करता है, तो वो जनरली एलईडी ही होगा। अगर एलईडी ऑप्शन में नहीं रहता तो सीएफएल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो कोई भी जो what other the electric current is also present in fluorescent lamp, तो जनरली वो मैग्नेटिक इफेक्ट होता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा यह कि फ्लोरोसेंट मटेरियल जो जिंक फ्लोरोसेंट मटेरियल जो जो कि जिंक सिलिकेट है, अगर इसका यूज़ करते हैं तो ये कैसा कलर देता है, तो ये ग्रीन कलर देता है। तो याद रखिए जिंक सिलिकेट का यूज़ करने से फ्लोरोसेंट ट्यूब में क्या होता है कि वो ग्रीन कलर देता है। ये क्वेश्चन आपके सेमेस्टर एग्जाम में, ये कैसा लाइटिंग स्कीम है, तो ये इनडायरेक्ट लाइटिंग स्कीम है, ठीक है। ये क्या है हमारा इनडायरेक्ट लाइटिंग स्कीम, इसमें नाइन्टी परसेंट जो लाइटिंग को हम पहले सीलिंग पे फेंकते हैं और उसके बाद वो डिफ्यूज प्रोसेस के थ्रू पूरे रूम को लाइटिंग करता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि जो H M B H M H P M B है, यानी कि हाई प्रेशर मरकरी वेपर लैंप में है, उसमें मरकरी के साथ क्या मिला रहता है, आर्गन मिला हुआ रहता है। Sodium vapour lamp generally use किया जाता है स्ट्रीट लाइट के लिए। और अगर बात करें what what effect of electric current is utilise in filament lamp, जो फिलामेंट लैंप होता है या जो दस रुपया वाला बल्ब होता है उसमें कौन सा इफेक्ट यूज किया जाता है, तो हीटिंग इफेक्ट। हीटिंग इफेक्ट मतलब जो कॉइल यूज किया जाता है उसमें करंट जाने से क्या होता है, हीटिंग हीटिंग इफेक्ट की वजह से यहाँ पे लाइट और हीट एनर्जी रेडिएट होती है, जिसको कि जो उसमें कोटिंग लगा हुआ रहता है बल्ब के अंदर वो उसको विजिबल रे में चेंज कर देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस टेम्परेचर के बियॉन्ड मतलब हमारा जो गैस होता है वो वेपराइज हो जाता है, वो होता है 2000 डिग्री सेल्सियस। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि आयोनाइजेशन वोल्टेज जो होता है सोडियम वेपर लैम्प का वो कितना होता है, तो वो 220 वोल्ट होता है। नेक्स्ट है कि फंक्शन ऑफ चौक, तो बार बार मैं आपको बताया कि चौक का काम होता है करंट को कंट्रोल करना या वोल्टेज लेवल को बढ़ाना।
नेक्स्ट है कि जो लाइट सोर्स होगा उसका इफिशियंसी जो होता है वो ल्यूमेन पर वाट होता है। नेक्स्ट हमारा कि जो रेजिस्टेंस अगर यहाँ पे दिया गया है और वोल्टेज दिया गया है तो इसमें आपको क्या निकालना है, वाट पावर और वोल्टेज दिया गया तो रेजिस्टेंस निकालना। खैर ये तो जो है बेसिक इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग का क्वेश्चन हो जाता है। नेक्स्ट है कि candela unit according to system international क्या है, ये इंटरनेशनल यूनिट है। विजुअल लाइट का जो रेंज होता है, वेवलेंथ जो होता है वो इतना होता है, या फिर चार हज़ार से लेकर सात सात हज़ार एंगस्ट्रॉम के बराबर होता है। अगर बात करें लेजर प्रोड्यूस जो होगा स्टिमुलेट इमिशन के थ्रू, तो उसका कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करें तो ये क्या होता है, मोनोक्रोमेटिक होगा, कोहेरेंट होगा एंड वेरी नैरो होगा। अब यहाँ से और भी क्वेश्चन है जो कि आप ये जब प्रैक्टिस कीजिएगा तो समझ में आ जाएगा क्या है नहीं है। तो अब ये फिगर देख लीजिए, ये जो है हमारा UPPCL में पूछा गया। UPPCL में खास करके फिगर वाला क्वेश्चन ज़्यादा पूछा जाता है। तो ये कौन सा बल्ब है, तो ये है नियॉन फ्लैशर। अब नियॉन फ्लैशर को क्या होता है आप गूगल करके देख लीजिएगा। इस तरह से और भी क्वेश्चन है, आप यहाँ देख सकते हैं। बाकी क्वेश्चन को आप प्रैक्टिस कर लीजिएगा। और UILISATION फैक्टर क्या होता है, उसका रेंज क्या होता है, ये सब एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ये देखिए ये सारे क्वेश्चन जो है कि ट्यूबलाइट जो होता है उसमें चौक के किस सिद्धांत पे काम करता है, तो इंडक्टर के सिद्धांत पे, इंडक्टर प्रिंसिपल पे। ये आप देखिए कौन सा लाइटिंग स्कीम है, तो ये हमारा क्या है, सेमी डायरेक्ट लाइटिंग स्कीम है, ठीक है। और भी क्वेश्चन है कि जो बीम फैक्टर होता है जनरली किस रेंज में होता है, तो वो जीरो दशमलव तीन से जीरो दशमलव आठ के बीच होता है। और अगर बात करें डोमेस्टिक लोड में जो यूनिटी पावर फैक्टर होता है किसका होता है, तो वो होता है फिलामेंट बल्ब का, जो हमारा दस रुपया वाला बल्ब होता है उसका होता है। तो फाइनली गाइस ये है ऑब्जेक्टिव। बाकी अब इसी क्वेश्चन को अगर आप ये आर के राजपूत को सॉल्व कीजिएगा, बनाइएगा, तो आपको पता चलेगा कि प्रीवियस ईयर ही जो क्वेश्चन है जनरली आर के राजपूत से ही आते हैं। तो खास करके थ्योरेटिकल एग्जाम जितने भी होते हैं, थ्योरी वाले पेपर खास करके जैसे UILISATION है उसमें जनरली क्वेश्चन, और पावर सिस्टम में भी क्वेश्चन जनरली आपका जो जनरेशन वाला पार्ट है वो उसमें जनरली आर के राजपूत से ही आते हैं। बाकी न्यूमेरिकल वाला point of view J B Gupta या फिर वी के मेहता का होता है। जे बी गुप्ता में भी क्यों आता है, क्योंकि वो ई एस सी का क्वेश्चन डाला हुआ रहता है वन लाइनर, तो वहाँ से आता है। बाकी यहाँ पे नोट्स भी देख सकते हैं, शॉर्ट नोट्स यहाँ दिया गया, आप इसको रिवाइज कर सकते हैं। तो अब देखिए इल्यूमिनेशन का जो है जितना सारा ऑब्जेक्टिव हो पाता है मैंने आपको करवाया, लगभग दो तीन सौ ऑब्जेक्टिव है, इसको देख लीजिएगा। इल्यूमिनेशन से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में स्किप नहीं होंगे, चाहे वो JE के एग्जाम हो या फिर आपके सेमेस्टर एग्जाम हो। अब जो है अब सिर्फ इस टॉपिक में जो है न्यूमेरिकल बचा है, न्यूमेरिकल को द एंड करेंगे और इल्यूमिनेशन चैप्टर द एंड हो जाएगा। उसके बाद हम इलेक्ट्रिक हीटिंग एंड वेल्डिंग में जाएंगे। तो गाइस इस बस इतना ही आज के लिए, धन्यवाद।